नमस्कार दर्शकों मैं दिप्यक खुबरे और आप देखरे जे टीवी भारत आएए रूख करते आज के मुखे समाजा रूखियों बाबुलल टाका ने किसानों को संबोधित करते वे कहा किसानों के हित में अनगिनत योजना चला है इन योजनाओं का लाब किसानों को मिल रहा है पशुवहन योजना आपके सामने हैं स्ताकारि संस्ता बर खेड़ा देव डुंगरी द्वारा मुखे मंत्री करशी ब्याज माफी योजना 31 मास 2023 की इस्तिती पर दो लाग तक के बकाया फसल रन पर ब्याज राशी माफी योजना का शुभारम हुआ कारिकरम के मुख्य अतिती के रूप में श्रीमती पुष्पा बाई कनहिया लाल पाटिदार जन्पत पंचायद अद्यक्ष मलहारगर श्री बावुलाल डाका किसान मोर्चा मंदर श्रीमती कुसुम कोर क्रश नपाल सिहं ग्राम पंचायद सरपंच ग्राम पंचायद बर देव डूंगरी मुकुन जी पाटिदार सरपंच प्रतिनी धी ग्राम पंचायद पिपलिया बिष्णिया सकारी संस्ता बर खेड़ा देव के 272 किसानों का लगभक 47 लाग ब्याज रुपए माफी हुआ जिसमें बर खेड़ा देव लसूरिया पिपलिया बिष्णिया मनास निवक डियां सब्सक्राइब मुः लसुए मा बर खेड़ा देव के संस्ता प्रबंदक प्रकार्चन प्रजापती a लुनिक कष्या बर खेड़ा प्रकार्चन, पुष्य दाउर anda a जांगर हुआ जन्या, इस उसर पर गणमाने ब्रुभग म्यध्य शक्ति हमेंbracht Examit, आपर अशोग बातिदार द्वारा किया गया अभार महेंदर सीन शक्तावत नहीं माना। जो ब्याज माप किया गया। मैं मुक्य मंतरी जी, शिवराज सिंग चोवार, क्रशी मंतरी कमल जी पटेल को धन्यवाद दूँगा। जो कांग्रेस की सरकार कमलनात की उसमें किसानों को लाली पाप दिया गया कि करजा माप करेंगे दो लाग तक का और उनका करजा माप नहीं हुआ तो किसान कालातित हो गए और कालातित होने के कारण डिपालडर हो गए और डिपालडर होने के कारण उनको ना तो ब्याज मिला ना भीमा मिला ना मोहाजेगी राशी मिली तो आज मुखी मंत्री शिवराज सिंग चोवान ने ये किसानों के जो ब्याज रिन मापी योजना जो आज करी तो आज का स्री गनेश किया गया में किसान मोर्चा मंडल मलहारगड अध्यक्स बाबुलाल डाका पाटिदार पिपले विष्णिया के ओर सी मुख्य मंत्री जी शिवराज सिंग चोवार और क्रशी मंत्री कमल जी पटेल और हमाले मलागड विदान सबाशेत्र के लोकप्री हरितकांतिक जन्रा केबिनेट मंत्री भाईशाब चीरी जग्दीची देवडा को भोत भोत धन्यवाद दूंगा